हेलो स्टूडेंट्स तो हम डिसकस कर रहे थे ड्राग एक्टिंग ओन उटोनॉमिक नर्वस सिस्टम और इन्हीं लेक्च्छ की सीरीज में हमने सारी ड्रोग्स डिसकस कर ली हैं drug acting on alpha receptors चाहे वो एग़ोनिस्त थे चाहे एंटागोनिस्त थे drug acting on beta receptor जिसमें हमने देख़ा कि agonist हमने discuss कर लिया है आज हमेजो करना है antagonist है और इसके इलावा जो पारा-symphatic nervous system के जितने भी muscaronic or cotonic receptor के एगोनिस्त आन्टागोनिस्त थे कुछ हम डिसकस कर चुके हैं तो आज न लास्ट करने जा रहा है उसे हम डिसकस करने जा रहे हैं जो क्या है बीटा ब्लॉकर्स तो सभसे पहली बार बीटा रिसेप्टार सब को बता हैं सिंपथाटिक नर्औरशीं का जो मेजर आपकी मिरल प्रotomaytor है नौर अडरनलीन और अडरनलीन जब भी रिलीज होते हैं इनको अपने इफैक्ट को प्रिड्यूस करने के लिए औवियसली रिसाप्टार्स की ज़रुत पड़ेगी तो इनके पास दो आप्शन्स हैं दो टाइप के रिसाप्टार्स प्रेजेंट हैं एल्फा एंड वीटा र आफ़ेरस लृटार्स देख चुके हैं विध्व ब्या लोकेशन एकोंस एंटागनेस बीटा रिसाप्टार्स हुर्ण है कि रिसाप्टार्स प्रदूर्स करती हैं जो आडरलीन या नौर्डानालीन करता है आझ हम बात करने जा कि वह कौन ऐसी ड्रग है जो वीचाप्टा भी हमारा हार्त का तो हमारे हमारा हार्स बैट यो बढ़ जाता है हमारे हार्स का फोर्स ऑप्राक्शन है कि प्रॉड जाता है तो अगर आपको ऐसा चाहिए, suppose आपके सामने कोई heart failure का patient है या कोई ऐसा patient है, जिससे heart related disease है, like arrhythmia है, ठीक है, heart rate बहुत ज़्यादा पहले से है, तो आप उस case में क्या चाहोगे, कि beta 1 receptor के थूँ, जो sympathetic nervous system, जो response produce कर रहा है, उसे रोका जाए, ठीक है, और हमेशा ध्यान रखिएगा, एक बात आपको ध्यान में रखनी है, चाहे पैरा sympathetic nervous system हो, चाहे sympathetic nervous system है, जब तक ये अपने एक normal level पे रहता है, क्योंकि body की normal physiology को maintain करने के लिए, इन दोनों का ही रोल बहुत important है, तो जब तक ये एक normal level पे है, कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है, क्योंकि normal functioning आपकी maintain रहेगी, beta blockers तभी असर दिखाएंगे, जब आपका sympathetic nervous system over active हो गया है, suppose कोई ऐसी situation है, जहां पर बहुत आपका sympathetic nervous system over active हो गया, लेकिन case of anxiety, ठीक है, किसी person को anxiety है, तो आप जानते हो, anxiety के case में क्या होता है, जो noradrenaline है, इसका level क्या होता है, brain में बढ़ जाता है, neurons में, तो आप simply बोल सकते हो, ऐसे case में हम blockers देंगे, beta blockers, विकिस हमें पता है कि ये physiology से अलग हो रहा है, तो normal हमेशो ध्यान रखना, sympathetic nervous system, जब तक normally activated है, यानि कि हमारी normal physiology के लिए जितना required है, तब तक activated है, तो beta blocker देने का कोई फाइदा नहीं है, ठीके, तो जरुरत भी नहीं है, obviously, तो हमेशा जब overactive रहेगा, तभी जाके ये drugs act करने वाली है, अब बात यह आती है, कि जो ये beta blockers है, क्या करते हैं, समझ मां आ गया, अब बात यह है, कि जो ये beta blockers हैं, किस तरीके से work करते हैं, like alpha receptor blockers, आपने देखा था alpha blocker में, तो टाइप की category में हम drugs को divide कर सकते हैं, एक है selective, दूसरी है non-selective, selective वो drug होंगी, जो particularly एक type के receptor को block करेगी, ठीके, like beta 1 को ही block करें, क्योंकि हम जानते हैं, चलिए, start करते हैं, हमें क्या पता है, हमें पता है, कि जो हमारे beta receptor से हैं, इनको हम तीन class में divide कर सकते हैं, पहला है beta 1, दूसरा है beta 2, तीसरा है beta 3, इसके बारे में detail में हम सारा कुछ फ़र्च चुके हैं, ठीके, अब बात यह आती है, दिको जो selective drug होंगी, वो क्या करेंगी, अगर आप selective beta 1 blocker दोगे, तो वो केवल किसको block करेगी, beta 1 को block करेगी, selectively beta 2 को block करा रहे हो, तो selective beta 2 block करे, अगर आप beta 3 को ही block कराना चाहते हो, तो आपकी beta 3 block करे, it means selective drug वो drug होंगी, जो किसी particular एक टाइप के रिसापतार पे act करेगी, ठीके, यह क्या है हमारी selective drug, non selective कैसी होंगी, non selective वो drug होंगी, जो कि क्या करेंगी, इनके बीच में बिल्कुल भे distinguish नहीं करेंगी, ऐसा नहीं है कि वो beta 1 को ही block करेंगी, वो beta 2 को भी block करेंगी, पर ध्यान में यह रखना है आपने, कि non selective जो drugs होती है, उनकी sensitivity beta 3 receptors के लिए बहुत कम होती है, तो जब भी हम non selective beta blockers को पढ़ेंगे, तो आप उसमें हमेशा ध्यान रखेंगे, कि जो major जो आपके receptors block होंगे, वो कौन से होंगे, beta 1 और beta 2, beta 3 के लिए इनकी sensitivity बहुत कम है, और इस फिल्ड में अभी भी recent में भी बहुत काम चल रहा है, क्योंकि beta 3 receptors के बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, जिनका पता लगाया जा सकता है, तो फिलाल आप ध्यान रखें कि non-selective beta blocker किन दोनों को block करेंगी, specifically beta 1, beta 2 दोनों को block कर देंगी, beta 3 के लिए sensitivity थोड़ा कम है, तो हम पहले हम बात कर लेते हैं about selective beta blocker, यानि यह selectively जो block कर रहे हैं, ठीके, तो सबसे पहले मैं बात करूंगी about selective beta 1 blocker, ठीके, यह हम कौन से कर र पहले हैं, we are talking about selective beta blocker, तो selective beta blocker की category में, beta 1 की पहले बात करते हैं, और हमेशे धान रखना, जो यह drugs होती है, जो beta 1 blocker है, specifically selective blocker, इनको बोलते हैं, हम cardio selective drug, okay, cardio selective beta blocker, तो मैं beta blocker को लिख रहे हूं, double B, okay, तो cardio selective you बोला, क्योंकि आपको पता है, कि जो हमारे beta 1 receptor है, इनकी major location क्या है, heart, हलाकि JG cell में भी present होते हैं, जो हमारी kidney में, just agglomerular cell है, वहां पे भी present होते हैं, जिसके थुरू रेनिन रिलीस करवाते हैं, और अगर आपको ध्यान हो, जो मैंने आपको रेनिन अंजियोटेंसिन system पढ़ाया था, तो ultimately, रेनिन अंजियोटेंसिन रिलीस होने के बाद भी आपका जो फाइनली, जो आपका sympathetic nervous system है, वह active हो जाता है, तो घुमफिर के बाद वहीं पे आगई, तो simply, cardio selective, क्यों बोला क्योंकि ये drug, मेजनली क्या करने वाली है, heart पे काम करेंगी, इसलिए, ये cardio selective beta blocker है, तो देखते हैं, beta 1 को block करने वाली कौन कौन सी medicine है, ठीक है, so in this category, we have etinolol, next हमारे पास है, metoprolol, okay, next one is esmolol, next is bitaxolol, okay, इसके अलावा, ऐसी भी जो लॉल, BC के डिग्री में आएगी, और भी बहुत सारी drugs हैं, जो हम इसके डिग्री में mention कर सकते हैं, तो specifically, ये जो drugs हैं, ठीक है, ये लॉल लिखा हुआ है, पीछे ध्यान रखेगा है, beta blocker की खासियत है, आपको ये मिलेगा ही मिलेगा, so ये सा करेंगी, जब भी आप इंड्रॉक्स को दोगे, सीधे ये किस receptor को ब्लॉक करेंगी, beta 1 को, बाकी से कोई मतलम नहीं है, beta 2 as it is, beta 2 के जो function है, वो perform होंगे, केवल असर किस पर आएगा, beta 1 पे, तो specifically, हम कभी ये ड्रॉक देते हैं, मान लीजे, कोई person आपके पास आरहा है, जिस अज़ा है, आप सोची है, आप गार बेटा 2 को अगर ब्लॉक करा दोगे, अगर आप लॉक ब्लॉक करा दो किया है, आप जानते हो, बीटा 2 रेसेप्टार की वज़े से क्या होता है, ब्रॉंको डाइलेशन, यानि के इन्सान को सांस लेने में असानी होती है, बाग अगर erez beta 2 को भी भुक करा दोंगे तो क्या हो जाएंगे bronchise construct हो जाएंगे Assomatic patient को bronch leash upright है आपने क्या non selective drug दे के beta 2 को भी भुक करा दिया और अब उससे क्या होगा सांस लेने में problem होगा तो ऐसे situation में आपको क्या चालिए आपको चालिए कि आप पेशिन को कौनसी ड्रग दे सलेक्टिव बीटा वन ब्लॉकर समझ में आ रहे हैं कौनसी सिचुएशन है ठीके अब हम बात करेंगे यह तो रग थी आपकी बीटा वन ब्लॉकर जो के बीटाउकसा नी जो बीटाउकसा नी जो बीटा टू ब्लॉकर है इसलेक्टि बीटाउकर आप ध्यान रखिएगा व्यूंत नहीं है और इनको इनका कोई यूज नहीं होता है कि इवल एक्सपेरिमेंटली लैम में इनने यूस करते इफॉर रिसर्च परपल्स ध्यान जो selective beta 2 है और selective beta 3 रिसाप्टार ब्लॉकर है इनका कोई क्लिनिकल यूज नहीं है ठीके तो लेकिन नेम आपको पता होने चाहिए बीटा 2 ब्लॉकर क्या है बीटा 3 की सीरीज है ठीके इनको अभी तक कोई स्पेसिफिक नेम नहीं दिया हुआ है बट सीरीज जरूर है वो 3-8 2 I think 2-8 है yes 3-8 sorry 3-8 और दूसरा है आपका L-748 यह इनिशन 3 डिसेट सेम है और लास्ट से हमारा 337 ओके यह हमारे क्या है ड्रॉक से जो बीटा 3 ब्लॉकर है selective beta 3 ब्लॉकर है स्पेसिफिकली क्या है इनका कोई क्लिनिकल अप्लिकेशन नहीं है केवल लाबरेटरी में जो एनिमल एक्स्पेरिमेंटेशन होते हैं आपके उनके लिए इनने फिलाल यूस किया जाता है ठीक हो गया अभी भी रिसर्च वर्क इन पे चल रहा है स्पेसिफिकली अगर हम selective drug की बात करें तो केवल selective beta 1 ब्लॉकर अगर बीटा ब्लॉकर की केटेगरी से कोई selective drug important है तो वो beta 1 selective blocker important है ठीक है जिनने cardio selective beta blocker भी कहा जाता है reason मैं आपको बता चुकी हूँ कि इनकी क्या importance है तो यह था all about selective beta blocker specifically इनके नेम आपको पता होने चाहिए ठीक है चाहे clinical application हो या ना हो आप बात करेंगे हम किसकी non selective drug की ओके चलिया तो non selective बहुत simple है मैं पहले आपको बता चुकी हूँ कि जो non selective हमारे पार drug रहेंगी वो specifically क्या करने वाले है वो बीटा 1 बीटा 2 दोनों को ब्लॉक करेंगी बीटा 3 के लिए उनकी sensitivity काम है इसलिए बीटा 3 receptors के जो भी response होंगे उन पे इतना फरक नहीं पढ़ने वाला है सो हम बात करें हैं about non selective बीटा ब्लॉकर ओके एक से जादा जो receptors होंगे वो ब्लॉक होने वाले है सब नहीं होंगे सब तो हमने पहले ही हटा दिया रेस से बीटा 3 को बाहर कर चुके हम बीटा 1 बीटा 2 है इसके अलावा भी आप देखो के कुछ ड्रॉक ऐसी भी है जो बीटा को छोड़के बीटा को तो ब्लॉक कर ही रही है अलफा को भी ब्लॉक कर देती है ठीक है बहुत इंपॉर्डेंट है मैं बताऊंगी उनकी क्या क्लिनिकल इंप्लिकेशन है क्यू इन्हें हम बूल से पहली कटेगरी हमारे पास है रापuke इंट्रेंसिक उके पहले हम ऐसा कह लिते विदाूट करं आधे विधाउंट कर लिदाउट इंट्रेंसिक सिंपैफो माइममेसिक एक्टिविटर्ण यह कटेगरी आपने सुनी होगी अगर ऐपने क्लासिफिकेशन तो डेखा है आपने बीटा ब्लॉकर्स का नॉन्सिलाक्टिव का ठीके ये कौन See drug है आपकी ग्याँग्टिविटिटिविटि आपकी थें तो Your drug मतलब नहीं है उसमें activity लेकिन यह इंट्रिंसिक संपाथो मायमेटिक अक्टिविटी होती किया अगर हम इसको समझ लें तो हम दोनों class को समझ लेंगे तो मैं ऐसा किरती हूँ यही पर दूसरी class भी लिख देती हूँ ठीक है इंट्रिंसिक संपाथो मायमेटिक अक्टिविटी ओके इसे लिख दिया है मैंने ठीक है इंट्रिंसिक संपाथो मायमेटिक अक्टिविटी को मैंने इसे से डिनोट किया हूँ है यानि कि इस काटिग्री में वोड रगाएंगी जिनमें इसे है यानि कि इंट्रिंसिक आपको मैंने जब रसाप्तार्स के टाइप पड़ाये थे जब मैंने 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 रसाप्तार्स के टाइप पड़ाये थे जब मैं एक्तिविटी मतलब होता है पार्शिल एगोनिज्म कुछ ड्रग ऐसी होंगी बीटा ब्लॉकर्स की केटिगरी में कुछ ड्रग ऐसी होती हैं जो कि हाला कि ब्लॉक करेंगी हम कह रहे हैं वो बीटा ब्लॉकर है लेकिन थोड़ा बहुत उसके अंदर सिंपैथो मायमेटिक नकल करना यानि कि अगर मैं बोल रही हूं कि अगर कोई ड्रग में इंटरंसिक सिंपैथो मायमेटिक एक्टिविटी है तो इसका मतलब यह है कि वो ब्लॉक जरूर करेंगी लेकिन कम्प्लीट ब्लॉकर नहीं करेंगी ठीक है केवल मैंने बता है था पार्शल एकुनिस्ट करती है पड़ा था यादार है तो आपको ध्यान में क्या रगना है कि कुछ रग कुछ बीटा ब्लॉकर्स ऐसे भी है जो क्या है ब्लॉक तो करती हैं बीटा रिसेप्टार्स को लेकिन कम्क्लीटली ब्लॉकर नहीं देती है थोड़ा बहुत सिंपैथो मायमेटिक अब आप यह सोचेंगे कि इसका क्या एडवांटेज है जब हम बीटा ब्लॉकर्स दे रहे हैं तो हम कम्प्लीट ब्लॉकर्स यू नहीं करा रहे हैं है तो आपको ध्यान में यह रखना है कि जो बीटा रिसेप्टार्स होते हैं यह बहुत ही ज़्यादा सिंस्टिव रिसे सबसे क्या होगा एफक्त नॉर्मल से भी नीचे के रेंज मा सकता है सबसे पहली बात तो यह सब्स्पोस्स तुमने क्या किया नॉन स्लेक्टिव बीटा ब्लॉकर दिया चीक है बीटा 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 बीट से क्या होगा आप चाह रहे थे कि response कम हो लेकिन वो कम से भी नीचे आ जाएगा तो वो तो आपके लिए सही नहीं है ना हार्ट रेट बड़ा हुआ था ठीक है हार्ट रेट नीचे आया लेकिन आप उससे नीचे तो नहीं चाह रहे हो वैसे मैंने आपको बताया था कि जो बीटा ब्लॉपर्स होते हैं स्पेसिफिकली नॉर्मल अगर आपका ब्लड प्रेशर है नॉर्मल अगर हार्ट रेट है तो उसे नीचे नहीं करेंगे केवल बढ़ेवे को कम करेंगे दूसरा रीजन जो कि इस वाले को आप थोड़ा ये भी बोल सेपते हो कि हाँ नॉर्मल से ज्यादा नीचे तो वैसे भी नहीं आना है बट जो मेजर रीजन है इसके पीछे वो यह है कि जब आप बीटा रिसेप्टार्स को कम्प्लीटली ब्लॉक कर देते हैं ठीक है तो उसकी वज़े से सपोज आपने क्या किया कुछ टाइम बाद ड्रक को विड्रॉ कर दिया सडनली आपने स्टॉप कर दिया तो बीटा रिसेप्टार्स क्या होते सूपर सेंसिटिव हो जाते क्योंकि आप खुद सोचिए ना एक रिसेप्टार ऐसा है जो बहुत लंबी टाइम तक उसको अपना एग तो वह उसके लिए इतना ज्यादा सूपर सेंस्टिव हो जाएगा कि थोड़े से अमाउंट से भी बहुत बड़ा एफेक्ट आ जाएगा समझ रहे हो एडरलीन या नौर एडरलीन सपोज यह हमारी सैल मेंब्रेन है यह हमारी सैल मेंब्रेन है ठीक है यह हमारा बीता रिसे नौर एडरलीन है और यह हमारा सब्पोज ब्लॉकर को बठा देती हूँ क्योंकि यह पीटा रिसेप्टार पर बैच चुका है तो यह बीता ब्लॉकर है डबल डी तो होगा गया रहो एक बहुत लंबे टाइम से बीता ब्लॉकर इस रिसेप्टार पर बैठा हुआ था था नौर अडरेनलीन को यह बाइंड नहीं होने दे रहा था तो इस वज़े से क्या हुआ चलो ठीक है रैस्पॉंस नहीं आ रहा था हाट रेट आपका नहीं बढ़ रहा था बीटा वन मान लीजे से ठीक है यह बीटा वन रिसेप्टार है अब हुआ क्या सड़नली आपने बीट बीटा ब्लाकर अटाप कर दी तो नौर अडरेनलीन फटाफट से आएगा बाइंड होगा बीटा रिसेप्तार बहुत जादा सूपर सेंस्टिव हो चुके हैं क्योंकि जब बहुत देर तक बीटा रिसेप्टार को ब्लोक कर ते हो तो मैंने क्या बता है ता क्या होता है इस वह सेल है वह सेल में नए नए रिसेप्टार्स भेजने लगती है ठीके और उसकी वज़े से क्या होगा यहां पर रिसेप्टार्स की डेंसिटी बढ़ जाएगी इसको बोलते सूपर सेंस्टिविटी तो जब अब बीता ब्लॉकर नहीं रहेगा तो नौर अडर्नलीन इस एक इसको दिखें की थbor मिलता थान से थिर्टेटार्स की क्या किया हूए है अपने में में बढएवाए हुए है ठीके हाला कि इन रेसेप्टार्स को बीटा-वट बोक करता जा रहा था जितने भी एव रखा थी लेकिन अब जब बीक्ता था नहीं तो जो कि नौर अडरर् क्यों दे सकते है नुकसान समझ में आ रहे हैं अगर हाट रेट बताओ अब हाट रेट बहुत जादा हो जाएगा आपने बीटा वन ब्लॉकर क्यों दिये थे हाट रेट को कम करने के लिए लेकिन उसे हुआ क्या रिजल्टेंट इफेक्ट किया आया हाट रेट और जादा होता है कि जो बीटा वन रेटार हैं कम्क्लीटली ब्लॉक नहीं होते हैं 75 परसेंट इसमें ब्लॉकिज अगर होगी भी तो 25 परसेंट इसमें एगोनिस्टिक एफेक्ट भी आता रहेगा तो उससे बैलन्स बना रहेगा जो आपकी सेल है उसे यह नहीं लगेगा कि यह नौ है जो आपका अगर बीटा ब्लॉकर आपने छोड भी दी लेना बंद भी कर दिया तो उसकी वज़ा से आपको रिफ्लेक्स टैकिकार्डिया रिफ्लेक्स हाइपर टेंशन को फेस नहीं करना पड़ेगा आपको समझ में आ गया होगा आप रेगुलेशन में आपको पूरा इसी लिए मैं बोल रही हूँ जो भी आप लेक्षर देख रहे हैं उसी सीरीज के अकॉर्डिंग ही पड़िये तो यह अपका क्या है इंट्रिंसिक संपाथो मायमेटिक अक्तिविटिटी होगा क्या एडवांटेज है तो यह जो कर फर्स केडिग्री है वो क्या है यह वो क अपकलीटली व्लॉक करेंगी ठीक है एंटागनिस्ट है यह प्योर एंटागनिस्ट आप इन्हें बोल सकते हो लेकिन जो आपकी इंट्रंसिक संपाथो मायमेटिक अपाली जो ड्रॉग होगी यह क्या करने वाली है यह पार्शियल आपकी पार्शिल अपार्शिल भिष्ट्विटिए मुद्य व्लॉक होता है कॉनगों सी ड्रग में पास है फ्रॉस द्रैंग है ञाओ टेमिलोर ने बोट बीट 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 वीट बीट टू यहांकर के वला के विद में टाल बीट था के वेज वाल ऑरट रान के एक्जामपल संजाने के लिए था हम बात करें बात करनेंondon-selective बीट बीट ब्लाचर तो इसलिए ये ड्रग बीटा 1 और बीटा 2 दोनों को ब्लॉक करेंगी ये बात दिमांग में रखना बीटा 3 के लिए इनकी सेंस्टिविटी इतनी ज्यादा नहीं है इसलिए बीटा 3 के साथ एंटाफरेंस नहीं होगा ओके तो ये तीन ड्रग ऐसी हैं जिनमें कोई भी आपकी संफ़ातो मैमेटिक अक्टिविटी नहीं है तो ये ड्रग के साथ कौनसी प्रॉबलम फेस करनी पड़ सकती है अगर आप क्या कर देओ completely ब्लॉकिज कर रहो तो अभी मैंने बताया था अगर आप completely ब्लॉक कर रहे हो और अ जब आपने दवाई छोड़ दी है तो जब नौ रेडर्रेलीन आएगा वापस उसको बहुत सारे रिसाप्टर्स मिलेंगे सबसे बाइंड होगे वो क्या गरेगा आपका रेस्पॉंस बहुत जादा प्रड्यूस करेगा नॉर्मल रेस्पॉंस अब नहीं आने वाल है हाट प्रड्रेट भी बढ़ा हुआएगा तो यह क्या फोर्स ऑफ कॉंट्रैक्शन भी बढ़ा हुआएगा तो इस बात को तो हमेशा लिहान रखिएगा तो क्या होगा बदाओ ब्लड प्रेशर भी बढ़ जाएगा तो इसी लिए इन बीतर ब्लॉकर्स को के एड़र्स एफेक अबर्डर्ट में आप लिग सकते हो अगर इनको आपने अबरॉप्टली स्टॉप कर दिया तो क्या प्रब्लम आपको आसकती है रिफ्लेक्स टैकी कार्डिया ठीके हार्ट रेट का बढ़ जाना और रिफ्लेक्स हाइपर थेंशन हो और ब्लाद प्रेशर का बढ़ जाना इसके बाद जो यह इंडिविजुल ड्रग है मैं के कुछ आपको यूज भी बता देती हूं साथ साथ में कवर करते हूं हम चल रहे हैं अरे इस पर आपके क्यों रहे हैं को कौन के सीच्वेशन में यूज कर सकते हैं कि वह था टेंशाइटी में जांते हो कि आप किसी भी इंसान को इन्सान को रहे हैं तो आप देखोगे उसके ब्रेन में, बॉडी में, सिंपथाटिक नर्वस सिस्टम का जो आपका एक्टिवेशन होता है बहुत जादा हो जाता है यह अगर आप ब्रेन एनालिसिस करोगे तो आपको नौर अडरनलीन बहुत हाई अमाउंट में मिलेगा ठीके तो यह माना जाता है यह सारी में पहले ही एक बार बता चुक लिए हूँ आपको कि सियनस से रिलेड़ेट जितनी भी डिसॉर्डर जितनी भी डिजीज है इनकी एग्जेक्ट पैथोफीजोलाजी किसी को नहीं पता है हर किसी ने केवल क्या दी हुई है थियरिस प्रप शिसके भी भी ब्रेन में एक अक्समांट तो फिर्श 2019 में पता है किसी में अनॉल आपको कुछ नहीं पता है किसी अनूल इससे Siq przed होता है किसी बढ़ानी सकते हमें तो इसे नो नहीं कर पाइगे तो भी with yan doable आग्यां नहीं शुक्ती सकथ है, तो एलसे नहीं कर दो Gotti कृणक करता है हम यह में आपके चाहिए नहीं हो देंगे तो में तूब वे VAG इसे बोलते हम जियन अर्वट्म क महीं ह face लेवल बहुत जादा हो जाता है इसलिए हम वहां पे क्या दोगे आप क्या दोगे संपथाइडिक नर्व सिस्टम ओट एक्टिव है तो क्या देना चाहिए हमें संपथालाइटिक ड्रग और स्पेसिकली वहां पे हम कौन सी ड्रग यूज़ करते हैं बीटा ब्लॉकर को और नौन सलक्टिव वीतावल प्रपेनलोल ठीक है तो सबसे पहला कि इसलिए है एक अज़्च नर्ग ब्लॉकर प्रपनलॉल ठीक है तो सबसे पहले है कि अज़ग में एक इसलिए चाहिए लिए और जादे रग अवेलिबिल हैं जो अगर दिसक्स करेंगे जिसमें आपकी बै करते हमारे पास थाइरो टॉकसिकोसिस अब जानते हो थाइरो टॉकसिकोसिस वार्मून का लेवल बहुत ज्यादा थाईरोटॉकर्ट आख जादा है जा AREा उनकर ज्ञादा हो जादा है तो उसको हम क्या बोलते है मिस्ट अज़ंज में एज़ले तो अब ऑफ लिए थायरो जब भी thyroid hormone से related आप उसकी फार्मकलोजी पढ़ेंगे ठीक है I think मैंने आपको कराया भी इसका lecture आप देख सकते हैं thyroid hormone पे तो आप देखोगे thyroid hormone जो होते हैं वो आपके sympathetic जो आपके receptors है ना उनकी sensitivity को बढ़ा देते हैं कि आपके receptors नॉर्मली मॉलीक्यूल के बाइंद होने से जितना response प्रोड्यूस किया करते थे अब वो उतने ही amount में उसी binding के साथ बहुत जादा response प्रोड्यूस करेंगे तो आप ध्यान रखिएगा कि thyroid hormone अगर किसी के बड़े हुआ है तो उसका sympathetic nervous system की जो activity है वो भी आपकी बढ़ जाती है दोनों क्या है इक दुसरे के proportional है ठीक हो गया तो थाइरो टॉक्सिकोसिस का अगर कोई patient है इसका thyroid hormone बढ़ा हुआ है तो obviously उसके लिए बहुत सारी drugs available है बट for combination therapy आपको साथ में propanolol वी दी जाती है reason बहुत सिंपल है क्योंकि इस जब भी thyroid hormone का level बढ़ता है तो इसकी वजह से आपकी sympathetic nervous system की आपकी रसेप्टार्स हैं आपकी उनकी sensitivity भी आपकी बढ़ जाती है तो second आपको का समझ में आ गया use ठीक है थाइरो टॉक्सिकोसिस में यूज कर सकते हैं थर्ड़ इसे यूज हैै tremors , जो जटकी बढ़े है किसी को है तो आपकी जबे घ्रिमर स्क्राइब हम होते हैं थाइस में बढ़न के अगरे आपके हाथ पेरो में अपकी मुसल्स में क्या है बहुत से ट्षिचिंग हो और है जरकी मोँमें उनकी अरे मिश्सिकों हम ठीम बो एुछ जब भी नोरड्रुनीन जा प्रेजंडल में प्रेजंडस कि बीटर 2 ब्युद्टराफ र opens मेरे था था है मरी नोरडूरาलीन जो कि अट्रेजंडलम . जहां रौन्दराफ प्रेजंडलम फिर रसे तर्मय प्रेजंडस कि उप आठाप्शन में तो जब भी नौरेटरिनलीन उन रिसेप्टार से बाइंद होता है तो क्या होता है तो मसल जो स्पिंडल से नमें कॉन्ट्राक्शन स्टार्ट हो जाता है बहुत जादा और उसकी वज़े से ट्रीमर्स हमें फेस करने पड़ते हैं तो बहुत सिंपल सा तरीका है कि अगर आप आप त्रीमर्स से बचना चाहरे हैं हलाकि बार-बार मैं बोल रही हो ब्रॉक्स और भी अविलिबल है बट साथ में आप प्रोपेनलॉल दे सकते हैं क्योंकि उसकी वज़े से क्या होगा बीटा-2 रिसेप्टा ब्लॉक होने वाला है और बीटा-2 के ब्लॉकेश की वज़े माइग्रेन प्रोफाइलेक्सिस माइग्रेन प्रोफाइलेक्सिस माइग्रेन प्रोफाइलेक्सिस माइग्रेन प्रोफाइलेक्सिस माइग्रेन प्रोफाइलेक्सिस माइग्रेन में क्या होता है अगर किसी इनसान को माइग्रेन है जब हम कहते हैं है तो माइग्रेन में होत अगर हमें इलाज करना है थे सकते हैं उस देसिंटमस को हम ठीक कर सकते हैं ढूँ किस जो पर पेंट हो रहा है क्योंकि उनकि आप इनकी ब्रेन जो सान तो हम आपका होनी चाहिए तो हम एसी ड्रग्स दे सकते हैं तो देखिए आप जानते हो वह बेता TOO रेसेप्तार की वज़ए से क्या होता है वह ब्लड वेसल में व्यटा 2 रेसेप्तार होते हैं और उसके वज़ए से स्थाओ क्या आप चाहोगे जो आपका माइग्रेन वाला परसन है उसका बीटाटू रिसेप्ता नॉर्मल फंक्शन करे अगर वह बीटाटू ऐसे ही काम करता रहा जो वह वैसो डाइलेशन शो कर रहा है वह भी ज्यादा नौर अड्रलीन की वज़े से तो क्या होगा पेन और ज्यादा वोर्स हो जाएगा तो इसके लिए हम क्या करते है प्रोपेनलॉल को यूस करते है प्रोपेनलॉल दोगे तो क्या होगा बीटाटू रिसेप्टा ब्लॉक हो जाएगा बीटाटू के ब्लॉक होने की वज़े से क्या होगा क्या होगा वैसल्स डाइलेट नहीं हो पाएंगी और यही हम माइग्रेन वाले पेशिंट में चाह यह आपको ध्यान में रखना है तो हमेशा ध्यान रखो मैं बार बार आपसे में स्कार्टिंग में भी यही बोला था यह बिल्कुल भी नहीं है कि नॉर्मल किसी का नॉर्मल लेवल पर काम कर रहा है और आप सोचो कि बीटा ब्लॉकर देने के बाद वह कम अक्टिवेशन उसका हो जाएगा नहीं हमेशा बीटा ब्लॉकर तभी असर दिखाएंगे जब आपका सिंपथाटिक नर्वस सिस्टम ओर एक्टिव है ओर एक्टिव को नॉर्मल तक लेकिन नॉर्मल आपका अगर सिंपथाटिक नावस सिस्टम काम कर रहा है और फिर भी आप बीटा ब्लॉकर दे रहा हो तो यह उम्मीद बिल्कुल नहीं कर नहीं कि यह इससे भी नीचे लेका तो यह बहुत इंपॉर्डन पॉइंट है ठीक हो गया तो यह बहुत इंपॉ कंट्रोल हमारी बॉडी में नहीं होगा तो आप खुद सोचो ना ब्रॉंकाई इतने डाइलेट हो जाएंगे तो फिर हमारी जो ब्रॉंकाई की जो इलास्टिसिटी है वो भी तो लूज हो जाएगी है ना तो इसलिए हमीशा ध्यान रखना जब भी कोई आप बीटा आपका आपका नियुक्तारिक नर्वस इसलिए नॉर्मली एक्तिविटिडेगे किसी का ब्लड प्रेशल नॉर्मल है आप वीदा ब्लॉकर देने के पाल नीचे चला जाएग तो इसलिए अगर आपका अपका प्तिवेशन है तो ऑवर एक्तिम आपका नर्वस सिस्टेम है आपका sympathetic blockers काम करेंगे तो यह हमारे यूज थे आफ प्रोपनलॉल next one Sotelol Sotelol जो आपकी drug है यह आपकी यूज होती है as in potassium channel blocker potassium channel blocker अगर आपने arrhythmia देखा है anti-arrhythmic drug आपने देखी है तो आरिद्मिया के treatment में यह drug use होती है आपने देखा ना beta 1 receptor के वज़े से क्या होता है heart rate बढ़ था और अरिद्मिया में होता ही है rhythm आपकी change हो जाती है heart rate आपका अगर टैकी अरिद्मिया की में बात करूँ तो heart rate बढ़ जाता है arterial fibrillation, arterial flutter आपने पड़ होंगे वह हम अरिद्मिया में डिस्कुस करेंगे अगर आपको heart rate किसी individual का heart rate abnormal है बढ़ा हुआ है उसे आप कम कर रहे हैं तो in that case हम sotelol को यूज कर सकते हैं potassium channel blocker जो कि class 3 है anti-arrhythmic drug की उस category में ये drug आती है ठीके और आप जानते हो ना impulse को generate करने के लिए अगर एक impulse generate होती है तो उसमें sodium, calcium, potassium, potassium तीनों का रोल होता है याद है और एक भी आपका आयन है वह आप ब्लॉक करा दोगे तो उसकी वज़े से impulse generate नहीं होगी हार्ट में contraction नहीं होगा तो हार्ट रेट तो खुदी कम हो जाएगा ना यह हम डीटेल में भी जाएंगे फिलाल आपको पता हो नहीं है नेक्स ट्रग भी है तीमोलॉल अब तीमोलॉल का यूस कहां गड़ते है तीमोलॉल यूस होता है इन ट्रीट्मेंट ग्लुकोमा ग्ल यूस होना जरूरी है जो एक्वस्यूमर बन रहा है अगर वो प्रोड्यूस हो रहा है आई के अंदर जो हम कहते है ना 2.5 माइक्रो लीटर आपका पर मिनिट बनता है अगर प्रोड़क्शन हो तो उसके साथ उसकी ड्रेनेज भी होनी चाहिए पूरा डीटेल में मैंने तो अगर आप खुद सोचिए ग्लुकोमा का पेशेंट है यह दिक्कत आरी है यानि कि एक्वस्यूमर आपका क्या हो रहा है बन रहा है ड्रेनेज उसकी नहीं हो रही है तो आखों के अंदर क्या होगा इंट्रा अकुलर प्रेशर क्या हो जाएगा बढ़ जाएगा उसकी रहा हो प्रेशर बढ़ता है तो इसका मंदब होती ही इसकी होगा श्ती नंग उस्टीन बमेज़ प्रेशन आप जाती है जिसकी वाज़े से Pilb तो आप जाएग कि थि का चुड़ अटिन अपटिक है है इसका मंदब प्रस देख नीन आण हो तामछी एम दोसे क बनता है यह क्या करता है सीलियरी बॉड़ी में क्या करता है वैसो जो वैसल प्रेजेंट है उनको कॉंस्ट्रक्ट कर देता है पूरा मैंने डीटेल में आपको बता है कैसे एक्वस्यूमर बनता है ठीके तो होता क्या है सीलियरी बॉड़ी में जो ब्लाड वैसल से उनको कॉं तो यहां मिल जाएगा, रिलीफ रिल्फ दून, समझ में आरह है तो तीम-O-Lol के काम करशा की तरीका बहुत सिंपल है, यह क्या करता है, जो हमारी ब्लड वेसल्स प्रेजन हैं, उनको क्या कर देता है, इपका कॉंस्ट्रिक्ट कर देता है, ठीक हो गया, तो यह आपका क्या है, यह जिनमें इंटरिंसिक सिंपेथो मायमेटिक अक्टिविजी नहीं है, जब भी ए रसाप्रार्स पे जायेंगी, र इनका डिसडवांटेज आपको मैं बता चुकी हूँ कि क्या इसका डिसडवांटेज होगा ठीके हम पात करेंगे ड्रॉग्स की जिनमें आपकी क्या है इंटरंसिक इंटरंसिक इंपातो-मायमेटिक अक्टिविटी है इस केडिगरी में जो ड्रग हमारे पास अफैलेबल है वो कौन सी है देखें इस ड्रग का नाम है हमारा पिंडोलॉब ठीके पिंदोलॉल हमारी ड्रग है एंटी हाइपटेंसिव ड्रग है यह बेसिकली आप इंडिया से बाहर भी आपकी कंट्रीज में इसको प्रिफर किया जाता है फॉर दे ट्रीटमेंट आप हाइपटेंशन रीजिन में बता चुकी हूँ क्यों क्योंकि इसमें इंट्रिंसिक संप आपकी कार्डिया और हाइपटेंशन को फेस करना पड़ रहा है वह आपको नहीं करना पड़ेगा तो इससे ज्यादा मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसके बारे में अल्रेडी हम बहुत सारा डिस्कुस कर चुके है तो के मिल पता हो नाची है यह बहुत इस कर्टेग्री आती है वह कौन सी कर्टेग्री है देखो यह वोट राग है बीता ब्लॉकर्स विध एडेशनल तो हैं लेकिन देखो इन में और क्या एक्तिविटी है विध अडेशनल एल्फा वन ब्लॉकिंग एक्टिविटी यह मैंने आपको बताया था इस केटिगरी में वो ड्रग यह ब्लॉक करेंगी नॉन सेलेक्टिव है तो बीटा वीटाटू ब्लॉक करेंगी लेकिन साथ पर यह एल्फा वन जो रिस्टार की जो एफक्त है उन्हें भी ब्लॉक कर देगी अब इनके क्या एड्वांटेस ओने वाले हैं यह मैं भी आप लो कौन के साथ डिसकस करने जारी हो सो पेले हम इसक्रेगरी में जो रख है उनकी एकलिे थे क्वान क्वा ब्लॉक के उनकी नरos थैट्कि एल्च काट्र लेयर रुड्स करने जा रहा है उनकी रिक लेक्ट यह और सेखने मेंरे वैह बे पास वाजिक है भी कर्वीडी लॉक्ट यह जो दो ड्रग है यह वो ड्रग है जो बीटा को ब्लॉक करेंगी साथ में एल्फा को भी ब्लॉक करेंगी तो इनका क्या एडवांटेज हमारे पास होने वाल है तो यह मैं एडवांटेज अभी तक आपको नहीं बताया था अब मैं इसकी बात करूँगी यह देखिए यह स ईसमूद मस trên रिग फुजभ हैं समूबयल है चाहिका है तो हमाने पशनेडरा रिगो जो हमारी सेवान हो हें ऩ। यह पावर करले मसं के आट रहे हैं और फुजभ है जो कि वसी बलोड वैसल में कुछ भी कह लीजे यह है अब क्या होता है रखो आक ने क्या है अभी तक आफने दी तही जो आपकी चाहिए विधाऊट इंट्रंसिक говорит dwig थी जो आपकी चाहिए विद इंट्रंसिक्स इंपैंपाइमेटिक अक्तिविटी वाली टी ती आपने उसकेस में क्या किया would ऐ gữ लूटा के एटा को ब्लूग किया था बीटा ऑन वीटा था था मैं बूलूँ गी केवल बीटा र्मान क्या था अपनी। अपने कुछ नहीं किया था। ती के ठ्मानन के अग beef या रधा रोगकर अपने लुट। यह थी अपने लुटकर के अभंकर ब्लॉग pai लेकिन अलफा तो खुला है ठीके अभी अलफा तो ब्लॉक नहीं वा ना तो होगा क्या देखो जो नौर एटरिनलीन है से पता चल गया कि भई मैं बीटा से तो बाइंड हो नहीं सकता तो बीटा से तो रेस्पॉंस मेरे आने नहीं है तो सारी के सारी कॉंसेंट्रेशन किसके पास चली जाएगी एल्फा के पास तो जो एल्फा के थ्रू जो रेस्पॉंस प्रिड्यूस होते हैं वो क्या होंगे ज्यादा रेस्पॉंस प्रिड्यूस होंगे और आप जानते हो एल्फा रेस्प्टार्स की वज़े से क्या होता है वैसो कॉंस्रिक्शन होता है और वैस अपने एक्सपोज रखा है ना अपने लिए ब्लॉक नहीं किया तो इसकी वैसे वैसे बीटा ब्लॉक हो लेकिन अल्फा ओपन है तो यह नौर अधर निलीन अब बाइंड हो ज़ादा से ज्यादा जितने वी अल्फा रेसेप्टर में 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 प्रेजन होंगे वो अक् अपने बीटा ब्लॉकर्स के लिए थी अपने वीटा रेसेप्टा ब्लॉकर्स के लिए थी अपने इसी वज़से दिये थे कि जो परसंन है उसे हार्ट से रिलेटिड कोई प्रॉब्लम है है आपने हार्ट फेलियर का पेशें आपके पास आया था या आपके अपके पास आ गो जायेगा तो यह प्रॉब्लम हो सपेशल बनाती है यह यह ब्लग फॉटार्पटार्स को सिंदाइं आreseप्सक्रा cities तो यह LGBT अमद्वशा ब्लॉट Wow एव आपके ठीटमेंट में और भी जादा आपके लिए लिए क्या करती है विए रहती है तो यह जो ड्रग है इनका मेकनल्स तो आपको समझ में आगया और ख्या आद्वांटेज है इन डीड़ागर से यह जिए प्रसक्वाज ब्लोकर से यह तो यह घान रखिएगा यह जो बिटा को फाइफ ज्यादा गारे जयान के अपेंड टाइम करी किता ज़ित हो इस इप पास पास प्लगों करेंगी से लेवाटा 55 खराइड है जिसे का विडियो नहीं है री तिया भ्लॉक्त कर तेजित लेटा लेटाइप इन ही लेटा अप के पास पास ही शाया वड़ा ऐसे बाग करकें जब भी हाइपर ऑफुट कराएं वह बॉल्य हशा हो अफिक रहें इस आफ बैप्सा टाइश्ट को सैंब लुज अगर था भीप्शन का हम करकें तो आपको हार्ट ब्लडवेसल डोनों पर रहा है पर काम करना तो एक पर एक हाम करकें आपका काम नहीं चलने तो दोनों से ओवराल आपका BP कम हो जाएगा तो लेबिटलॉल हाइपरटेंशन के प्रेशिन में यूज होता है बहुत अच्छी ड्रॉग है कार्विडिलॉल जो है यह स्पेसिफिकली हम तब यूज करते हैं हाइपरटेंशन का प्रेशिन तो है लेकिन साथ में अगर वह हा कर्वीडिलॉल होता है इसके स्पेशिल प्रफेटी है अंटी आकसिडन ड्र Jimmy का कश्र स्प्रपरटेंशन का कर्षिए महां प्लााइक शुमर्टी दिस शुर्म गर्लिटम आपको परिश और Dave channel • Happy eating i प्रियाज बहुत सिंपल है अगर एंटी आक्सिडेंट टॉप दोगे ठीक है सब्सक्राइब कि आपकी क्या है एक एरिया में इस तरीके से क्या हो चुका है लिपिड दिपोजिट हो चुका है जिसकी वज़ासे जो ब्लट का फ्लो है वह अच्छे से नहीं हो पारा है भी लिपिड का तरीका क्या है इसको हुआदे का बहुत सिम्पल है यह हुआ सिम्पल सिंपल है इसको हुआ हुआ यह वहां हां कि और ईंटी आगशिदेंट का यूझ करो क्या करेगा देंट्रैका टां गढकेंच अगर आपको ध्यान हो जो आपका इस तरीके से ब्रेक हो जाएगा और इसके ब्रेक होने के वज़ासे जो आपका पुनरी आडरी में जो फ्लो है वापस से नॉर्मल हो जाएगा तो इसलिए अगर आपके पास कोई पेशेंट ऐसा है जो हैपरटेंसिन का है प्लस उसे हाठ फिलियर की भी प्रॉब्लम है द्यू टू एथरस ख्लोरसिस स्पेसिकली मैं बात करी हूँ द्यू एथरस ख्लोरसिस जो ए लिपिट डिपोजिशन हुआ है तो आपको ऐसे केस में क्या करना होता है कारवेडिलॉल आपके पास बेस्ट उप्शन है जो आप यूस कर सकते हैं तो आपके सारे पॉइंट आपके क्लियर कर दिये होंगे अभी अमने इसलेक्टिव और नॉन-सलेक्टिव बीटा ब्लॉकर कम्क्ली हम डिस्कस कर चुके हैं अगर इससे रिलेट पास बेंजल आपके करेक्ल आपके लाईड़ यू वार ओशन है चुके अथरे कॐ रहें अभी झालं, हुश हमfedा एमने अल्ए ग यूदन आपके।